आज दिनांक 24 मार्च 2023 को हमारे दिल्ली के पूर्व राज्याध्यक्ष जयपाल सिंह जी, इनका निधन हुआ। उन्होंने दिल्ली में जो bamcef के आंदोलन का काम है उसमें कई भूमिकाएं उन्होंने अदा की और जो जो इलाका दिल्ली में छूट रहा था हमारे आंदोलन के लिए नेटवर्क बनाने में, उन इलाकों में उन्होंने विशेष प्रयास किए और उसकी वजह से दिल्ली में हमारा संगठन पिछले 15-20 सालों में काफ़ी मजबूत और विकसित हुआ। और ये काम करते करते जयपाल जी ने एक सपना देखा कि उत्तर भारत में फुले अम्बेडकरी आंदोलन को मजबूती से स्थापित करने और संचालित करने के लिए एक बहुत बड़ा प्रशिक्षण केंद्र होना चाहिए और उसके लिए वो कार्यकर्ताओं का विचार लगातार बना रहे थे और उनकी ये दिली तमन्ना थी कि ये काम वो अपने रहते पूरा करके जाए, परंतु क्योंकि उनकी सेहत बिगड़ती चली गई और आज वो हमारे बीच नहीं रहे, तो उनके अंतिम संस्कार में जो यहाँ से विधि यहाँ से प्रारंभ हुई, उनके घर के मंडोली में जहाँ गली नंबर तीन में उनका घर है, वहाँ से उनका अंत्यविधि प्रारंभ हुआ। और जब उनको अग्नि दी गई, वहाँ पर bamcef के कार्यकर्ताओं ने ये शपथ ली कि ये जो उनका सपना था कि उत्तर भारत में एक बहुत बड़ा केंद्र, फुले अम्बेडकरी आंदोलन के प्रशिक्षण का एक बहुत बड़ा केंद्र और आंदोलन के संचालन के लिए एक बहुत बड़ा केंद्र बनना चाहिए, वो कार्यकर्ता पूरा करेंगे, ऐसी शपथ कार्यकर्ताओं ने ली है। और आने वाली 11 तारीख को जहां फुले साहब की जयंती है और मूल निवासी मेला का आगाज़ होने वाला है, उस समय उनके स्मरण में, उनकी स्मृति में एक स्मृति सभा का भी आयोजन किया गया है। और वहीं से संविधान का जो बी एस फोर अभियान हम चला रहे हैं उसका एक भिन्न रूप 11 अप्रैल से 14 अप्रैल तक जो दिल्ली में चलेगा और उसकी जो गौरव यात्रा संविधान की हम लोग निकालेंगे, वो सब कार्यक्रम संयुक्त रूप से दिल्ली के कार्यकर्ताओं ने आयोजित करने का निर्णय लिया है। उसमें दिल्ली के जो साथी आज अंतिम यात्रा में सहभागी नहीं हुए उसमें सहभागी भी होंगे और उनके जाने पर जो हमने स्मृति सभा का आयोजन किया है, उसमें ये मंथन किया जाएगा कि आगे आंदोलन में आ, हमारी रणनीति क्या होगी और जो सपना उन्होंने देखा है यथाशीघ्र कैसे पूरा होगा। तो हम सब कार्यकर्ताओं ने शपथ ली है और हमें उम्मीद है कि हमारे दिल्ली और दिल्ली के आसपास के कार्यकर्ता इस सपने को पूरा करेंगे। जय भीम, जय भारत, जय मूल निवासी।
जय भीम, जय मूल निवासी साथियों, आज 24 मार्च 2023 को हमारे अभूतपूर्व कार्यकर्ता कैडर मान्यवर मूल निवासी जयपाल सिंह जी का देहांत हुआ, उनको निर्वाण प्राप्त हुआ। एक अद्भुत पर्सनैलिटी थे वो। 2004 में वो bamcef के साथ जुड़े और जो स्पीड, जो गति उन्होंने दिखाई वो काबिल तारीफ है। ये कमी जो उनकी अनुपस्थिति में रहेगी वो कभी शायद हम उसको भर नहीं पाएंगे। और जयपाल जी के बारे में मैं ये बताना चाहूँगा कि जितने भी जो निर्बल लोग थे उनकी वो ताकत थे, जो मन से हारे हुए लोग थे उनकी वो प्रेरणा थे। वो रुके हुए को चला देते थे, वो हारे हुए को इतना मोटिवेट कर देते थे कि वो आदमी अपने तय लक्ष्यों को हासिल कर लेता था समय सीमा के अंदर। ये उनकी खासियत थी, ये शख्सियत थी उनकी। साथियों, आज तकरीबन उनकी अंतिम यात्रा में 200 लोग तो bamcef और उसके ऑफशूट विंग के कार्यकर्ता उपस्थित रहे और कुल मिला के उपस्थिति जो थी वो तकरीबन 500 के पार थी, 500 के पार यह आंकड़ा जाता है। और इसको हमने, ये ऐतिहासिक था इसलिए हमने इसकी वीडियोग्राफी की है और हम बाकी साथियों को प्रेरणा स्वरूप दिखाएंगे। ये एक मॉडल था जो हम लोगों को बताना चाहते हैं कि किस प्रकार से हम अपने कैडर का अंतिम समय में सम्मान करते हैं। साथियों, उनके नेतृत्व में, उनके दिशा निर्देश में हमने एक सपना देखा था और एक प्रण लिया था कि हम उत्तरीय क्षेत्रीय हेडक्वार्टर bamcef और प्रशिक्षण केंद्र ये स्थापित करेंगे। है, सभी साथियों का सहयोग रहेगा और हमने आज प्रण भी लिया और प्रतिज्ञा भी ली है, उस जमीन को हम खरीदेंगे। इस पूरे प्रकरण में, इस काम में जो ये जमीन देखने का था, इसमें हमारे पुनीत बैंसला जी, जयपाल जी, मैं खुद स्वयं, प्रेमपाल जी और दिल्ली के सूरजपाल जी, तमाम सभी साथी, गुलाब सिंह जी, वो बहुत साथी इसमें शामिल हुए और यूपी के साथी भी जो थे, आर के गौतम जी, शर्मिष्ठा गौतम जी, ये सब हमारे साथ शामिल हुए और हमने उस टीम को जो है आ, मिलकर हमने उस ज़मीन को, ज़मीन वाले कार्यक्रम को एक अंतिम रूप दिया है। अब मुझे उम्मीद है कि हम उसको अंजाम तक पहुंचाएंगे। और साथियों, मैं एक एक संदेश भी देना चाहता हूं, जो भी कैडर साथी ये वीडियो देखेंगे, सुनेंगे, जिनके अंदर उनकी बीमारी के फलस्वरूप जो हिम्मत वो हारे थे, उनको वापस वो हिम्मत पाना चाहिए। यही मेरा संदेश है। जय भीम, जय मूल निवासी।
साथियों, हमारी बहुत दुख की बात है कि हमारे बीच योद्धा मूल निवासी जयपाल जी नहीं रहे और उनका सफ़र इस आंदोलन में 2004 से शुरू हुआ था और वो जैसे उन्होंने इस आंदोलन में अपना प्रवेश किया, क्योंकि उससे पहले हम लोगों के कांटेक्ट में आए, हम उनके घर पे आते थे और उनको संगठन की बात बताते थे और पेपर मेंबर बनाया, फिर उनको bamcef का मेंबर बनाया। फिर उसी दौरान हमारे सीनियर कार्यकर्ता कैडर कैंप लेते थे दिल्ली के अंदर। एक कैडर कैंप हुआ जो हर्ष विहार में बुद्ध विहार है, वहाँ पर वो ये लोग आए और उन्होंने वो जो कैडर सुना, तब से वो कहने लगे कि भाई हम भी इस आंदोलन के साथी बनेंगे। और उन्होंने 2004 का जो अहमदाबाद का अधिवेशन था, राष्ट्रीय अधिवेशन, उसमें उन्होंने सहभागी करा। और रमाशंकर जी और जयपाल जी ये दोनों रहे काफ़ी दिन तक। और जयपाल जी तो हमारे राज्य कार्यकारिणी के हर पद पे रहे, उनको जो भी पद दिया बेखूबी से निभाया और वो संगठन सचिव भी रहे, कोष अध्यक्ष भी रहे, महासचिव भी रहे और वो <clears throat> अध्यक्ष भी रहे। और यहाँ तक कि उन्होंने कभी भी पद की लालच में कभी काम नहीं किया, वो उन्होंने सिर्फ कार्यकर्ता के रूप में ही काम किया। और जबकि उनकी एक खासियत थी, वो खासियत शायद मैं किसी कार्यकर्ता के अंदर नहीं देखता, क्योंकि मेरा और उनका संवाद चलता था और यहाँ तक कि मुझे गुस्सा आ जाता था कभी-कभी, परंतु उनको कभी गुस्सा नहीं आता था। उन्होंने बड़े प्यार से, और कभी हमने उनको कुछ डांट भी दिया थोड़े से तेज आवाज़ में, तो वो कहते, फिर हम कहते हैं हमने तो आपको डांट दिया यार, कि नहीं आप मुझे डांट नहीं रहे, मुझे आप सिखा रहे हैं। इस तरह का कार्यकर्ता शायद ही कोई हो और मेरी ज़िंदगी में कभी कोई आएगा, ऐसा मुझे है कि उनकी जो कमी है दिल्ली के अंदर क्या देश भर में, और ये हमारे आंदोलन की बहुत पूर्ण क्षति है और इस क्षति को पूरा नहीं कर पाएंगे। और मैं उनको श्रद्धांजलि देता हूँ और मेरी ओर से उनको सभी को, आप सभी लोगों को जय भीम, जय मूल निवासी।
MNT News Network को सब्सक्राइब करें, लाइक और फॉलो करना ना भूलें। साथ ही बेल आइकॉन दबाकर जनजागृति की मुहिम में जुड़े रहें।